हरी जादूगरनी। बहुत समय पहले एक राजा था जिसे जानवरों को कैद करके उन्हें अपने निजी चिड़ियाघर में रखने का शौक था। राजा के जंगल के जानवरों के लिए ये कभी खुशी का पल नहीं होता अगर हरी जादूगरनी राजा को सम्मोहित करने की जिम्मेदारी नहीं उठाती।
आज का दिन सबसे बेकार था। हम लोग एक खरगोश तक नहीं पकड़ पाए।
इन्हें अकेला छोड़ दो, थोड़ी देर में शांत हो जाएंगे।
हरी जादूगरनी एक जादुई जीव थी जो जंगल में पैदा हुई थी। वो जानवरों से प्यार करती थी और उन्हें कैद में रखना उसे बिल्कुल पसंद नहीं था, तो उसने इस मामले को निपटाने का फैसला किया।
Good evening. तो क्या आज आप किसी भी जानवर को पकड़ पाए?
नहीं, सभी जानवर मुझे देखकर भाग गए।
हाँ, आप भी भागते अगर हथियार लेकर लोग आपको पकड़ने आते।
और तुम?
आपको क्या लगता है?
मुझे नहीं पता, मुझे लड़कियों के बारे में नहीं पता। अगर तुम एक जंगली सुअर होती तो।
मैं एक सुअर नहीं हूँ।
हरी जादूगरनी को गुस्सा आया क्योंकि राजा ने उसकी तुलना एक सुअर से की थी, तो उसने राजा को एक सुअर में बदलने का फैसला किया।
ये काम क्यों नहीं कर रहा?
जरा रुको, कौन हो तुम?
राजा उस रहस्यमयी औरत को लेकर बहुत उत्सुक था, पर उसे पता नहीं था कि वो कौन है या वो उसे दोबारा मिलेगी भी या नहीं।
मेरे महाराज, आप इतने हैरान क्यों लग रहे हैं?
मंत्री जी, आप एक बहुत ही ज्ञानी इंसान हैं। क्या इस जंगल में एक चुड़ैल हो सकती है?
हरी जादूगरनी के बारे में kahaniyan तो हैं। कहते हैं राज्य में वो सबसे सुंदर औरत है।
वो तो है।
लगता है महाराज आपको प्यार हो गया है। <laughs>
हरी जादूगरनी समझ ना सकी कि राजा पर उसके जादू का असर क्यों नहीं हो रहा था। उसने इस बारे में अपने गॉडफादर महान जादूगर स्माइलेक्स से पूछा।
क्या कोई परेशानी है?
आज मैं राजा को एक सुअर में बदलने वाली थी पर कुछ नहीं हुआ। आखिर मैं उसे क्यों नहीं बदल पाई?
लगता है राजा के आसपास एक सुरक्षा कवच है। अक्सर राजाओं पर जादू का असर नहीं होता है।
ये नाइंसाफी है। मैं जानवरों की रक्षा कैसे करूं अगर मैं राजा पर अपनी शक्ति का इस्तेमाल ही नहीं कर सकती?
तुम अपनी अदाओं से उस पर सम्मोहन डाल सकती हो।
आप कहना चाहते हैं मैं उन्हें अपने प्यार में पागल कर सकती हूँ? ये काम कर सकता है। क्या आप मुझे एक राजकुमारी में बदल सकते हैं? लेकिन मैं बाकी राजकुमारियों की तरह नहीं बनना चाहती। मैं एक असली राजकुमारी बनना चाहती हूँ।
अफसोस, मैं ये नहीं कर सकता। कोई भी असली राजकुमारी नहीं बना सकता है, एक परी रानी भी नहीं।
असली राजकुमारियां बनाई नहीं जाती, और ये तो एक अलग ही मामला है।
लेकिन अगर मुझे महल में जाकर राजा से मिलना है तो मुझे एक राजकुमारी बनना होगा।
ऐसा जरूरी नहीं है। महल के पीछे एक दरवाजा है और आगे भी है कि नहीं? हालांकि राजकुमारियां महल के अंदर आगे के दरवाजे से आती हैं, लेकिन पीछे के दरवाजे से कोई भी आ सकता है। पर जब तुम ऐसा करोगी, तुम्हारी जादुई शक्तियां गायब हो जाएंगी, क्योंकि तुम इस जंगल की एक जादुई जीव हो।
पर क्यों?
तुम्हारी शक्तियों को जंगल ने बनाया है, तो जंगल छोड़ने के बाद तुम्हारी शक्तियां चली जाएंगी।
ठीक है, वैसे भी मेरा जादू उस पर बेअसर है। अगर मैं राजा को सम्मोहित नहीं कर सकती तो मैं जादूगरनी नहीं रहना चाहती हूँ।
यह तुम्हारी मर्जी है बेटा, अपना ख्याल अच्छे से रखना।
और इस तरह हरी जादूगरनी जंगल से चली गई। जिस पल उसने जंगल के बाहर कदम रखा, उसकी शक्तियां चली गईं। वो एक आम लड़की के भेष में काम की तलाश में महल में गई। मुख्य बावर्ची ने उसे मददगार के तौर पर रख लिया। नसीब से एक दिन वो राजा से टकराई। मददगार नौकरानी राजा से मिलकर बहुत खुश हुई, क्योंकि वो यही तो चाहती थी।
कैसी हो? क्या कर रही हो तुम?
मैं राजा के खाने के लिए बीन्स चुन रही हूँ।
बहुत अच्छी बात है। क्या तुम मुझे वो बीन्स दिखाओगी? तुम्हें यकीन है ये बीन्स ही हैं?
होनी तो चाहिए, इसे चुनने में काफी मेहनत लगी है।
तुमने बीन्स चुन लिए हैं?
मैंने इसे पहले भी कहीं देखा है। वो बीन्स कहाँ हैं? मैंने नौकरानी को बीन्स चुनते हुए देखा था, लेकिन वो यहाँ नहीं हैं।
बीन्स यहाँ हैं मेरे महाराज।
ये बीन्स नहीं हैं। जो बीन्स मेरे बगीचे में उगते हैं वो लाल हैं।
मुझे लगता है कि पकने के बाद वो हरे हो जाते हैं।
तो फिर अब से मैं कच्चे बीन्स ही खाऊंगा। इस बात का ध्यान रखें मंत्री जी।
पहली मुलाकात से ही राजा मददगार नौकरानी के बारे में सोचने लगा था। उसे लगा उसने पहले भी उसे कहीं देखा है। सोचते सोचते वो उसे ढूंढने के लिए निकल पड़ा। राजा होने के नाते वो अपनी जिम्मेदारियों को भी भूलने लगा।
मेरे महाराज, फिलहाल आप कहाँ जा रहे हैं? कितना सारा काम बाकी पड़ा है।
शिकार का क्या मेरे महाराज? क्या जंगल में जाकर आप और जानवर नहीं पकड़ेंगे?
कौन सा काम? कैसा शिकार? मैं खाने के लिए सब्जियां चुनने जा रहा हूं। ये काम सभी कामों से ज्यादा जरूरी है।
महाराज को हो क्या गया है? उन्हें तो शिकार का बहुत शौक था।
हाल ही में उनका बर्ताव बड़ा ही अजीब है। शायद हरी जादूगरनी ने उन पर सम्मोहन डाला है।
मैं तुम्हें हर जगह ढूंढ रहा था। क्या कर रही हो तुम?
मैं आपके खाने के लिए कपूर का पत्ता ढूंढ रही थी, लेकिन मुझे पता नहीं वो कैसा होता है।
हाँ तो कोई बात नहीं, मुझे परवाह नहीं मुझे खाने में कपूर का पत्ता मिले कि नहीं।
पर बावर्ची को है, अगर मैं कपूर का पत्ता नहीं लाई तो वो मुझ पर चिल्लाएगा।
मेरे साथ आओ, मैं मदद करूंगा।
अफसोस, राजा को भी नहीं पता था कि कपूर का पत्ता कैसा दिखता है। आखिर में दोनों को रोजमेरी का झाड़ मिला और उन्हें लगा कि यही कपूर का पत्ता है।
देखो, इसकी खुशबू कितनी अच्छी है, कपूर का पत्ता होगा।
अगर आप कहते हैं तो।
कपूर का पत्ता कहाँ है लड़की?
ओह, मुझे जाना होगा।
यहाँ हो तुम। कपूर का पत्ता कहाँ है?
ये लीजिए।
ये कपूर का पत्ता नहीं है। जाओ और इस बार कपूर का पत्ता लेकर आना। मेरे महाराज।
अरे सुनो, मैं तुमसे कुछ कहने के लिए आया हूँ।
जो आज्ञा मेरे महाराज।
तो अब से वो लड़की जो सामग्री लेकर आएगी, मैं उसी का खाना खाऊंगा।
लेकिन मेरे महाराज, उसे सब्जियों के बारे में पता ही नहीं है, इसलिए खाने का स्वाद बिगड़ जाएगा।
मुझे परवाह नहीं, मेरी आज्ञा मानो।
जी जी बिल्कुल।
अगर हम उसके द्वारा लाई गई सामग्रियों का इस्तेमाल करेंगे तो स्वाद बिगड़ जाएगा।
राजा के शब्द नियम है बेटा, उनके हिसाब से ही चलना है। जाओ और नौकरानी को वापस आने के लिए कहो। कपूर के पत्तों के बजाय रोजमेरी का इस्तेमाल करेंगे।
राजा के अजीब अनुरोध की वजह से खाने पर सब लोग परेशान थे। खाने का स्वाद अजीब था, पर राजा मजे से खा रहा था।
महाराज ठीक तो है ना? क्या उनके स्वाद में कोई गड़बड़ है?
चुप रहो, जरूर कुछ तो गड़बड़ है, पर इसके बारे में बात नहीं करेंगे। मुझे लगता है हरी जादूगरनी ने उन्हें श्रापित किया है।
दरबारियों ने फैसला किया कि जरूर हरी जादूगरनी ने राजा को सम्मोहित किया है, वरना खाते वक्त उनके अजीब बर्ताव और शाही कर्तव्यों की लापरवाही की वजह क्या हो सकती है। उपाय के तौर पर उन्होंने एक भव्य स्वयंवर रखने का फैसला किया ताकि राजा का ध्यान भटक सके।
मेरे पास एक खुशखबरी है, कल एक भव्य स्वयंवर होगा। सभी दरबारी बहुत ही खुश हैं। तुम्हारे अलावा और भी राजकुमारियां होंगी वहां।
मैं वहां नहीं जा सकती। मैं एक मददगार नौकरानी हूँ, एक राजकुमारी नहीं।
तुम में एक सच्ची राजकुमारी हो।
बाकी राजकुमारियां राजा के खाने के लिए सब्जियां नहीं चुनती हैं।
कोई भी तुम जैसा दयालु और हमदर्द नहीं है।
बाकी राजकुमारियां पुराने कपड़े नहीं पहनती हैं।
पुराने कपड़ों में भी तुम्हारी तरह सुंदर और मोहक कोई नहीं दिखता है।
अब ये लड़की कहाँ चली गई?
तुम स्वयंवर में नहीं आओगी?
मैं एक असली राजकुमारी नहीं हूँ।
तुम आओगी ना?
शायद।
ये सच में एक भव्य स्वयंवर था। राजा के साथ नाचने के लिए अलग-अलग राज्य से राजकुमारियां आई। राजा के अलावा हर कोई खुश था। कोई ये समझ नहीं पाया कि राजा इतना उदास क्यों लग रहा था। और फिर कुछ बहुत ही अजीब हुआ।
कौन हो तुम?
कौन हो तुम?
ये तो बस एक मददगार नौकरानी है।
ये तो वो हरी जादूगरनी है।
बकवास, कोई भी कहेगा कि ये राजकुमारी है।
ये तो यकीनन रानी है।
उसी पल सब समझ गए कि नौकरानी कौन थी। हालांकि अब असली राजकुमारियां भी ये समझ गई थी कि ये राजा के हाथ में है कि वो नौकरानी को भी रानी बना सकता है। उसके बाद से मददगार नौकरानी रानी के नाम से जानी जाने लगी। क्या तुम सच में हरी जादूगरनी हो?
<laughs> अरे नहीं, जब मुझे पता चला मैं राजा को सम्मोहित नहीं कर सकती तो मैं एक जादूगरनी नहीं रही,
तुम मुझ पर सम्मोहन क्यों डालना चाहती थी?
क्योंकि आपको जानवरों को कैद करने का शौक था।
मैं ऐसा दोबारा नहीं करूंगा। मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूंगा जिससे तुम्हें ठेस पहुंचे। यकीन मानो, तुम्हें दिखाई नहीं देता मुझे तुमसे प्यार है।
वादे के मुताबिक राजा ने अपने चिड़ियाघर से सभी जानवरों को वापस जंगल में आजाद कर दिया। उसने जानवरों के शिकार पर भी पाबंदी लगा दी। उस दिन से जंगल के जानवरों को घबराने की जरूरत नहीं थी।
प्यारे राजकुमार, उस तरफ देखो, ये मेरे गॉडफादर हैं।
तुम खुश लग रही हो।
सच कहूं तो मैं पहले से भी ज्यादा खुश हूँ।
राजा को अपने प्यार में पागल करने में और जानवरों को छुड़ाने में तुम कामयाब हो गई। तुम रानी भी बन गई। क्या तुम जंगल वापस लौटने वाली हो?
अब से यही मेरा घर है। मैं भी इनसे प्यार करने लगी हूँ, पता है?
सुनकर अच्छा लगा। कभी कभी मुझसे भी मिलने आ जाया करना।
बिल्कुल।
और इस तरह हरी जादूगरनी ने राजा को अपने आकर्षण से मोहित कर दिया। कहने की जरूरत नहीं, पर वो हंसी खुशी रहने लगे।